Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। कल ibps po mains के रिजल्ट के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट मेरे पास आए और जिनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर हुआ है उनमें से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जिनका GA में एक्सपेक्टेड स्कोर काफ़ी कम बन रहा था। किसी का छः नंबर, किसी का साढ़े छः, किसी का साढ़े पाँच, किसी का सात नंबर, और उनको डर लग रहा था GA की सेक्शनल कट ऑफ का। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कह भी रहे थे कि सर अगर GA की सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो गई तो कहीं ना कहीं हमारा मेंस एग्ज़ाम भी क्लियर हो सकता है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जिनका GA में एक्सपेक्टेड स्कोर कम बनना था, उसके बाद भी उनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर हुआ है। तो जिस तरह का लेवल GA का ibps po mains में देखने को मिला था, तो एक्सपेक्टेड भी था कि कहीं ना कहीं जो कट ऑफ है वो ज़रूर गिरेगी। इसलिए एग्ज़ाम में एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। जिस तरह आप क्वांट और रीजनिंग में एक्यूरेसी मेंटेन करते हैं, तो उसके अलावा जो अदर सब्जेक्ट हैं कोशिश करिए कि आप उसमें भी एक्यूरेसी मेंटेन कर सकें। अगर वो टफ आता है, कम अटेम्प्ट बन रहा है कोई बात नहीं, सात बने, छः बने, आठ बने, उतने ही बना के आइए, लेकिन इतने अटेम्प्ट में आपके काफ़ी ज़्यादा चांस रहेंगे कि आपकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगी। लेकिन आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन लगा दोगे ना तो यही डर बना रहेगा कि कहीं क्वेश्चन ज़्यादा गलत ना हो जाए, जिससे हमारा सिलेक्शन ना रुक जाए। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके टोटल अटेम्प्ट अच्छे थे, क्वांट रीजनिंग में भी अच्छा स्कोर बन रहा था, लेकिन उनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाया है। बाकी जिनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर हो गया है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं इंटरव्यू के लिए, और जिनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाया है तो जब स्कोर कार्ड आउट होगा उससे आपको पता चल जाएगा कि कहाँ गलती हुई है। आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, बस उन गलतियों पे थोड़ा आपको काम करना है। हंड्रेड परसेंट अगले एग्ज़ाम में आप ज़रूर सिलेक्शन लोगे। बाकी आप कमेंट में ज़रूर बताएँ जिनका मेंस क्लियर हुआ है कि जो एक्सपेक्टेड स्कोर है GA में आपका कितना बन रहा था जिसमें आपका मेंस एग्ज़ाम क्लियर हुआ है, और जिनका मेंस एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाया है तो आप ज़रूर बताएँ कि टोटल अटेम्प्ट आपके कितने थे और आपको क्या लग रहा है कि किस में आपका जो मेंस एग्ज़ाम है वो रुका होगा। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।